तो सबसे पहले आपको ये बताना है कि जो भी personal protective equipment है उसका क्या मेन रोल होता है और वो किस लिए पहनना बहुत ही ज़रूरी है। यानी कि वो अगर आप नहीं पहनते हो तो उसकी वजह से आपको कौन से हज़ार का सामना करना पड़ सकता है, वो सारे हज़ार जो है वो आपको उनके साथ शेयर करना है। तो सबसे पहले बात करते हैं head protection के बारे में। तो head protection अगर आप नहीं पहनते हो तो उसके लिए आपको कौन से हजार्स का सामना करना पड़ेगा ये आपको उनको बताना है। जैसे कि फॉलिंग हो या फिर फ्लाइंग जो भी ऑब्जेक्ट्स हो या फिर बम्स हो, ये जो हजार्स है इसका सामना आपको करना पड़ सकता है। तो इस हजार से बचने के लिए आपको head protection की बहुत ही ज़रूरी है। तो head protection वो क्या होता है कि जैसे कि hard hat हो गया या फिर बम कैप्स हो गया या फिर safety helmet हो गया, तो ये जो पीपीज है ये आपको पहनना है इस हजार से बचने के लिए। फिर आपको बात करना है कि आई प्रोटेक्शन हम किस लिए पहनते हैं, तो उसके रिगार्डिंग जो भी हजार्स है जैसे कि डस्ट हो गया, गैस हो गया, वेपर हो गया, प्रोजेक्टाइल्स हो गया या फिर रेडिएशंस हो गया, ये जो हजार्स है इससे बचने के लिए जो है आपको आई प्रोटेक्शन पहनना बहुत ही ज़रूरी है। क्योंकि अगर ये जो डस्ट है या फिर गैस है या फिर ये जो रेडिएशंस है ये अगर आपके आंखों में अगर चले गए तो आपकी आंखों को वो इंजुरी कर सकते हैं। तो इस हजार से बचने के लिए जो है आपको आई प्रोटेक्शन पहनना बहुत ही ज़रूरी है, जिसमें है सेफ्टी ग्लासेस हो गए, गॉगल्स हो गए, फेस वाइजर्स हो गया या फिर फेस शील्ड हो गया। तो ये जो आई प्रोटेक्शन है ये आपको पहनना है इस हजार से बचने के लिए। फिर उसके बाद आपको बात करनी है हेयरिंग प्रोटेक्शंस के बारे में। हेयरिंग प्रोटेक्शंस अगर आप नहीं पहनते हो तो उसके लिए आपको कौन से हजार का सामना करना पड़ेगा वो आपको बताना है। तो उसमें यह है कि बहुत सारा अगर नॉइस किसी वर्क प्लेस में अगर हो रहा है और वो जो नॉइस है वो कंटिन्यूस है तो उसकी वजह से क्या हो सकता है कि आपकी जो हेयरिंग कैपेसिटी है उसके ऊपर इम्पैक्ट हो सकता है। तो इस हजार से बचने के लिए आपको हेयरिंग प्रोटेक्शन पहनना बहुत ही ज़रूरी है। तो हेयरिंग प्रोटेक्शन के लिए हमारे पास क्या पीपी होती है कि जैसे कि एयर प्लग हो गया या फिर एयर मफ हो गया, तो ये अकॉर्डिंग टू वहां पर कितना नॉइज होता है उसके ऊपर ये डिपेंड होता है कि आपने एयर प्लग पहनना है या फिर एयर मफ पहनना है। तो ये पीपीज आपको इस्तेमाल करनी है जब भी ये हजार वहां पर अवेलेबल है। फिर उसके बाद आपको बात करनी है फॉल प्रोटेक्शंस के बारे में। ये फॉल प्रोटेक्शंस क्यों जरूरी होता है कि जब भी आपको वर्क एट हाइट में काम करना हो तो उस वक्त उस वर्क एट हाइट से नीचे गिरने से बचने के लिए आपको ये फॉल प्रोटेक्शन इस्तेमाल करना बहुत ही जरूरी है। तो उसमें आता है बॉडी हार्नेस, यानी कि फुल बॉडी हार्नेस जो है वो आपको पहनना है। फिर उसके बाद आपको बात करनी है रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में। तो ये रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है वो पहनना क्यों जरूरी है ये आपको बताना है। जैसे कि कंक्रीट डस्ट जो है वो जो पार्टिकल्स है वो एक हजार्ड है, फाइबर ग्लास हो गया या फिर केमिकल्स वेपर्स है, ये अगर हज़ार साइट पर अगर अवेलेबल है तो उसके लिए आपको रेस्पिरेटरी सिस्टम पहनना बहुत ही ज़रूरी है। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि जो भी सूटेबल फेस मास्क है उसका आपको इस्तेमाल करना है, या फिर हाफ या फिर फुल जो फेस मास्क है उसका आपको इस्तेमाल करना है जब भी ये हजार्ड वहां पर अवेलेबल हो। फिर उसके बाद आपको हैंड प्रोटेक्शन के बारे में बात करनी है। उसमें बताना है कि हैंड प्रोटेक्शन क्यों जरूरी होता है और उसके रिगार्डिंग क्या हजार्ड्स होते हैं, जैसे कि शार्प एजेस हो गए, न्यूज हो गए, कोल्ड या फिर हॉट सरफेस हो गया, केमिकल्स हो गया या फिर वाइब्रेशंस हो गया। तो ये जो हजार्ड्स है इनसे बचने के लिए आपको हैंड प्रोटेक्शन पहनना बहुत ही जरूरी होता है। तो उसके लिए आपको सुटेबल ग्लोव्स पहनना बहुत ही जरूरी है। जैसे कि आप वेल्डिंग का काम कर रहे हो तो उस वक्त आपको लेदर हैंड ग्लोव्स पहनना बहुत ही जरूरी है, या फिर कोई मटेरियल आप एक जगह से दूसरी जगह अगर शिफ्ट कर रहे हो तो उसके लिए आपको लाइट या फिर हेवी ड्यूटी ग्लोव्स पहनना बहुत ही जरूरी है। फिर उसके बाद आपको बात करनी है विजिबिलिटी जैकेट की। अब ये विजिबिलिटी जैकेट क्यों पहनना जरूरी है, तो उसके लिए आपको बताना है कि जैसे लो लाइट हो गया, यानी कि वहां पर लाइट जो है वो कम है या फिर इल्यूमिनेशन वहां पर कम है या फिर फॉगी कंडीशंस है, तो उस कंडीशंस में आदमी की जो है वो पहचान होनी चाहिए और आदमी जो है वहां पर काम कर रहा है वो दिखाई देना चाहिए, इसलिए उसके लिए हाई विजिबिलिटी क्लोथिंग पहनना बहुत ही जरूरी है। तो ये आपको बताना है। फिर उसके बाद आपको डिस्कस करना है फुटवेयर के बारे में। अब ये फुटवेयर पहनना क्यों जरूरी है,
तो उसके लिए आपको बताना है कि उसमें क्या होता है कि ड्रॉप ऑब्जेक्ट हो सकता है, यानी कि ऊपर से कोई चीज़ जो है वो गिर सकती है, क्रशिंग हो सकता है, शार्प ऑब्जेक्ट हो सकते हैं या फिर स्लिपरी सरफेस हो सकता है। तो ये जो हजार्ड्स है इससे बचने के लिए आपको फुटवेयर पहनना बहुत ही ज़रूरी है। अब ये फुटवेयर में क्या आता है कि आपकी जो अप्रोप्राइट सेफ्टी शूज़ होते हैं वो इसमें आते हैं। तो सेफ्टी शूज़ जो है आपको उसके लिए पहनना है जब भी ये हजार्ड वहाँ पर अवेलेबल हो। तो इसमें हमने टोटल आठ पीपीज के बारे में बात की है।